नमस्कार डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है Trishul Defence Academy के यूट्यूब चैनल पे। बहुत सारे बच्चे ये जानना चाहते हैं कि NCC C certificate के क्या फ़ायदे हैं। तो डिफेंस एस्पिरेंट्स, अगर आपके दिमाग में भी ये सवाल घूम रहा है तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। Defence aspirants, National Cadet Corps यानी कि NCC C certificate ये एक तरीके का सर्टिफिकेशन है। पहले होता है ए CERTIFICATE, फिर होता है बी CERTIFICATE और फिर होता है C CERTIFICATE. जिस तरीके से कराटे में अलग-अलग बेल्ट्स होती हैं, जिस तरीके से स्पोर्ट्स में अलग-अलग ट्रॉफीज होती हैं, वैसे ही NCC में अलग-अलग सर्टिफिकेशंस होते हैं। डिफेंस एस्पिरेंट्स, इस C CERTIFICATE के फ़ायदे दो अलग-अलग पार्ट्स में मैंने तोड़े हैं। पहला, सिविल लाइफ में क्या फ़ायदे हैं। तो वीडियो का पहला पार्ट जो होगा वो सिविलियन, एज अ सिविलियन अगर आप NCC C certificate करके आए हैं तो एज अ सिविलियन आपको क्या फ़ायदे मिलेंगे इसके बारे में बताऊंगा। और दूसरे वीडियो के पार्ट में मैं बताऊंगा कि NCC C certificate का डिफेंस में क्या बेनिफिट है। तो चलिए मान, मान लें, फर्ज करें कि एक कैंडिडेट है जिसका NCC C certificate है और वो डिफेंस में नहीं जाना चाहता। उस केस में बड़े-बड़े कॉरपोरेट हाउसेस जैसे रिलायंस, जैसे इन्फोसिस, जैसे टीसीएस, जैसे इंडियन ऑयल, इन कैंडिडेट्स को उठाते हैं और एक प्रोफाइल देते हैं, एक जॉब देते हैं जिसे बोलते हैं सिक्योरिटी ऑफिसर। जी हाँ, बड़े-बड़े मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स के, बड़े-बड़े कंपनी की पूरी की पूरी सिक्योरिटी इनके हाथों में होती है। कब सीओस का मूवमेंट होगा, कैसे मूवमेंट होगा, इसकी पूरी की पूरी सिक्योरिटी NCC कैंडिडेट्स को दी जाती है। स्पेशली C CERTIFICATE ही क्राइटेरिया रखा जाता है। और डिफेंस एस्पिरेंट्स, आप जान के थोड़ा हैरान रहेंगे कि इनकी जो स्टार्टिंग पैकेज होता है वो 15 लाख रुपए होता है सालाना, यानी कि कुछ 1 से 1.5 लाख रुपए महीने का पेमेंट होता है फर्स्ट सैलरी। अब बात करते हैं कॉरपोरेट हाउसेज, अगर आपको नहीं जाना है तो बहुत सारे नेशनल बैंक्स जैसे State Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Baroda, इसमें स्पेशली NCC C certificate को प्रेफरेंस दिया जाता है बैंक पीओ एंड क्लर्क के प्रोफाइल में। यानी कि आपका C CERTIFICATE आपको मदद करेगा बैंक में जॉब दिलाने के लिए। डिफेंस एस्पिरेंट्स, मानते हैं कि आप कॉर्पोरेट्स भी नहीं जाना चाहते, आप बैंक्स भी नहीं जाना चाहते, आप इंस्टीट्यूट्स ज्वाइन करना चाहते हैं, एजुकेशनल संस्थाएं ज्वाइन करना चाहते हैं, उस केस में defence aspirants NCC C certificate holders को पूरा मैनेजमेंट अकेडमीज का, इंस्टीट्यूशंस का, स्कूल्स का, कॉलेजेस का वो दिया जाता है। वो डिसिप्लिन इंचार्ज होते हैं, वो स्पोर्ट्स इंचार्ज होते हैं, क्योंकि चुस्तीले फिरतीले होते हैं, फिट होते हैं, इसलिए बड़े-बड़े एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, बड़े-बड़े कॉलेजेस उनको डिसिप्लिनरी कमेटी में, स्पोर्ट्स कमेटी में डालते हैं। डिफेंस एस्पिरेंट्स, ये तो था फायदा सिविलियन के रूप में कि अगर आप NCC C certificate का सिविलियन में कैसे यूज कर सकते हैं जॉब के लिए। वहीं अगर आप NCC C certificate हैं तो आप अपना बिजनेस भी खोल सकते हैं, आप अपनी सिक्योरिटी एजेंसी भी डाल सकते हैं। जी हाँ डिफेंस एस्पिरेंट्स, सिक्योरिटी एजेंसीज आज के टाइम पे ज़्यादातर रिटायर्ड फौजियों ने, रिटायर्ड पुलिस वालों ने एंड NCC कैडेट्स ने खोल रखी हैं। तो डिफेंस एस्पिरेंट्स, आप अपना बिजनेस कर सकते हैं या आप सिविल में जॉब कर सकते हैं। अगर आप फौज में जाना चाहते हैं तो NCC C certificate direct entry होता है, जो वीडियो का ये दूसरा पार्ट है। डिफेंस एस्पिरेंट्स याद रहे, क्योंकि मैं NCC C certificate की बात कर रहा हूं तो दो दिन पहले मैंने एक NCC C certificate पे वीडियो भी डाली थी, उस वीडियो को जरूर देखिएगा। अब NCC C certificate में पहला फायदा, अगर आपको फौज में एज कमीशन्ड ऑफिसर बनना है तो किसी प्रकार का कोई रिटन एग्जामिनेशन नहीं देना है। NCC C certificate with 50% graduation में अगर है और उम्र 19 से 25 साल है, ग्रेजुएशन की कोई भी स्ट्रीम हो सकती है, स्ट्रीम मैटर नहीं करती डिफेंस एस्पिरेंट्स, तो आप डायरेक्ट एसएसबी इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, आप बाईपास कर देंगे, आपको किसी प्रकार का कोई रिटन इम्तिहान नहीं देना है। वहीं पहले के टाइम पे जब ये अग्निवीर नहीं आया हो था, तब जवानों के लिए NCC C certificate में किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जामिनेशन देने की जरूरत नहीं होती थी, उनको सिर्फ और सिर्फ फिजिकल फिटनेस टेस्ट देना होता था, जो 1600 मीटर का था, 4 मिनट 10 सेकंड, 4 मिनट 20 सेकंड, 4 मिनट 30 सेकंड। लेकिन अब क्योंकि अग्निवीर आर्मी आ गया है तो NCC C certificate का योगदान अग्निवीर आर्मी में भी थोड़ा सा बदलेगा, जो पॉलिसी अभी बिल्कुल क्लियर नहीं है, इसलिए मैं इस वीडियो पे, इस टॉपिक पे नहीं बात करूंगा। डिफेंस एस्पिरेंट्स याद रहे, NCC C certificate के थ्रू आप आर्मी का विंग, एयरफोर्स का विंग एंड नेवी का विंग, तीनों विंग ज्वाइन कर सकते हैं। डिफेंस एस्पिरेंट्स, एक NCC C certificate को होल्डर को, एक NCC C certificate holder को अलग-अलग कैंप्स जाने का फ़ायदा मिलता है, अलग-अलग पार्टिसिपेशन अलग अलग लेवल पे होता है अलग अलग पोजीशंस पे होता है, उसको ट्रेनिंग कैंप, उसको ट्रैकिंग कैंप, माउंटेनियरिंग एक्सपीरियंस, सब सारे एक्सपीरियंस मिलते हैं डिफेंस एस्पिरेंट्स। इसलिए अपने आप में NCC का कैडेट को अलग अलग डोमेन्स की नॉलेज होती है, तो फौज भी ऐसे कैंडिडेट्स को उठाती है, क्योंकि एक कहावत है ना, an officer is jack of all trades but master of none, यानी कि एक अधिकारी वो अधिकारी है जिसको हर सब्जेक्ट के बारे में थोड़ा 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 ज्ञान है, और NCC कैडेट को स्कूल लाइफ से ही ये ज्ञान मिलने लगता है। इसलिए NCC कैडेट के लिए एक डायरेक्ट एंट्री है जिसे बोलते हैं NCC C certificate direct entry scheme, जिसमें आप फॉर्म भरेंगे, फॉर्म भरने के बाद डायरेक्ट आपको फॉर्म शॉर्टलिस्ट होगा और शॉर्टलिस्ट होने के बाद आपको एसएसबी इंटरव्यूज के लिए बुलाया जाएगा। डिफेंस एस्पिरेंट्स, अब समय आ गया है वीडियो को अंत करने का। उम्मीद करता हूं कि NCC C certificate के फायदे आपको समझ आ गए हों। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट होता है तो आप डायरेक्टली मुझे WhatsApp कर सकते हो या Trishul Defence Academy के कॉमन हेल्पलाइन नंबर 8400083030 पे फ़ोन करके अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हो। अगर आप एक NCC C certificate holder हो, उम्र 19 से 25 साल है, तो डायरेक्ट एंट्री के लिए अप्लाई करो और एसएसबी इंटरव्यूज फेस करो। सबसे बड़ी बात, फौज में जाने का सपना पूरा करो, कमीशन्ड ऑफिसर बनने का सपना पूरा करो। आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।
जहाँ बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहाँ कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले Defence Exam के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें Trishul Defence Academy.